हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं jayshri stitching और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम चौंतीस इंच size का katori blouse का cutting करेंगे। तो सबसे पहले हम पेपर के ऊपर cutting करेंगे, फिर उसके बाद अस्तर की cutting करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारी एक व्यूअर है, उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि मैं चौंतीस इंच size का katori blouse का cutting, stitching और फिटिंग बताऊँ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं सिर्फ cutting बताऊँगी और अगली बार इसका stitching और फिटिंग का वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करने की ज़रूर कोशिश करूँगी। तो चलिए आज इसका cutting कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक लाइन खींची है ऊपर की तरफ। अब यहाँ से हम इस तरह से टेप को रखेंगे और blouse की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो blouse की तैयार लंबाई जो है यहाँ पर साढ़े तेरह इंच है, तो हम एक इंच एक्स्ट्रा लेकर यहाँ पर साढ़े चौदह इंच पर मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से मैंने ये मार्किंग की है और ये जो यहाँ पर देखिए ये साढ़े तेरह इंच है यहाँ पर। तो ये जो लंबाई है ये तैयार लंबाई है blouse की और एक इंच में यहाँ पर एक्स्ट्रा लिया है और साढ़े चौदह इंच पर मार्किंग की है। तो यहाँ पर देखिए एक सीधा लाइन मैंने खींच दिया है। अब इसके बाद हम इसका शोल्डर का मार्किंग करेंगे। तो इसका जो डीप नेक है उसके हिसाब से हमने यहाँ पे पाँच इंच इसके शोल्डर लिए हैं और यहाँ पर देखिए एक लाइन खींच देंगे इसके बाद। अब इसी लाइन पर हम आर्महोल की लंबाई का मार्किंग करेंगे। तो आर्महोल हम यहाँ पर लेंगे साढ़े पाँच इंच, तो इस तरह से साढ़े पाँच इंच पर मार्किंग करेंगे। सेम निशान हम इस तरफ भी लगाएंगे। अब यहाँ पर एक सीधा लाइन खींच देंगे इस प्रकार से। अब ये जो हमने लाइन खींची है इसी लाइन पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो यहाँ पर देखिए चौंतीस इंच चेस्ट है, तो उसका फोर्थ पार्ट हम यहाँ पर लेंगे साढ़े आठ इंच। देखिए यहाँ पर ये हम साढ़े आठ इंच लेंगे इस प्रकार से। तो ये देखिए टेप मैंने इस प्रकार से रखा है और साढ़े आठ इंच पर मार्किंग की है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मैंने मार्जिन के लिए। अब इसके बाद देखिए टेप को इस प्रकार से रखेंगे और यहाँ इसको हाफ करेंगे और यहाँ सेंटर पर मार्किंग करेंगे। इस तरफ भी हम इस तरह से टेप रखेंगे और यहाँ पर मार्किंग करेंगे सेंटर पर। अब यहाँ से देखिए कॉर्नर से हम सवा इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ से हम इसका आर्महोल का शेप दे देंगे। तो ये जो आर्महोल का हमने शेप दिया है यहाँ पर, ये बैक आर्महोल है। यहाँ पर हम फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स के एक साथ cutting करेंगे। तो देखिए फ्रंट आर्महोल का भी यहाँ पर हम मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ बैक आर्महोल से अंदर की तरफ हम हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे और आर्महोल का शेप दे देंगे। तो ये हो गया है फ्रंट आर्महोल। तो इस प्रकार से मैंने ये शेप दे दिया है। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से ये जो हम शेप देते हैं आर्महोल का, इसको हम इस तरह से थोड़ा नीचे उतारेंगे। देखिए इस प्रकार से ये दो पॉइंट मैंने नीचे उतारा है। तो ये जो मैंने यहाँ पे अभी नीचे की तरफ मार्किंग की है, तो इसको अभी हम कट नहीं करेंगे। ये मैं हमेशा blouse का जब stitching करती हूँ उस समय इसको कट करती हूँ, क्योंकि देखिए जब हम blouse की stitching करते हैं तो कपड़ा जो है कम ज़्यादा हो ही जाता है, तो उसमें हम ये कट कर लेते हैं। तो इसको अब जब हम cutting करेंगे blouse की तो ऊपर वाले निशान से करेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ गले की चौड़ाई लेंगे सवा दो इंच। तो यहाँ पर देखिए मैंने सवा दो इंच पर मार्किंग की है। अब यहाँ से हम गले की लंबाई लेंगे सामने के, तो यह साढ़े छः इंच पर मैंने मार्किंग की है, सामने के गले की लंबाई ली है साढ़े छः इंच और नीचे की तरफ हमने गले की चौड़ाई ली है सवा दो इंच। अब यहाँ पर देखिए एक बॉक्स बना लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पर गले की गोलाई देंगे इस प्रकार से। देखिए इस प्रकार से ये मैंने गले की गोलाई दे दी है सामने के। अब यहाँ पर देखिए ऊपर से हम शोल्डर पर टेप रखेंगे और यहाँ पर हम बेल्ट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं बारह इंच पर इसका मार्किंग करूँगी इस प्रकार से, या आप इस तरफ भी एक निशान लगाएंगे बारह इंच पर। अब यहाँ पर एक लाइन खींच देंगे सीधा इस प्रकार से। तो ये हो गया हमारा बेल्ट का मार्किंग। अब यहाँ पर देखिए इस तरफ पौन इंच पर मैं इस तरह से ऊपर पे मार्किंग करूँगी और इस तरह से तिरछा लाइन खींच दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से ये थोड़ा सा कर्व शेप देके तिरछा लाइन खींच दिया है। अब चौंतीस इंच size का blouse है तो यहाँ पर मैं हमेशा साढ़े पाँच इंच katori का मेजरमेंट लेती हूँ। नीचे की तरफ चौड़ाई जो होती है वो साढ़े पाँच इंच रहती है, लेकिन मेरी जो कस्टमर है उन्होंने katori की जो चौड़ाई है थोड़ा सा बढ़ाने के लिए बोला है, तो मैं यहाँ पे दो पॉइंट एक्स्ट्रा ले रही हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर लगभग पौने छः इंच चौड़ाई ली है katori की। तो यहाँ पर एक सीधा लाइन खींच देंगे इस प्रकार से। अब इसके बाद देखिए टेप को इस तरह से रखेंगे और यहाँ ऊपर से हम पौने पाँच इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे। देखिए इस प्रकार से। अब फ्रेंच कर्व की मदद से यहाँ से हम katori का शेप दे देंगे। अगर आपके पास फ्रेंच कर्व नहीं है तो आप हाथ से भी इसका katori का शेप दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये मैंने शेप दे दिया है। तो यहाँ से इस तरह से हम इसको देखिए इस प्रकार से नीचे की तरफ लाएंगे, जहाँ पर हमने चौड़ाई का निशान लगाया था katori के, और वहाँ उस वहाँ पर हम इसको मिला देंगे इस प्रकार से। तो देखिए इस प्रकार से मैंने ये katori का गोल शेप यहाँ पे दे दिया है। अब यहाँ पर देखिए इस तरह से टेप को रखेंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ katori का सेंटर निकालेंगे। अब इसके बाद हम कमर के मार्किंग करेंगे। तीस इंच कमर है तो उसका फोर्थ पार्ट हम यहाँ पर लेंगे साढ़े सात इंच और पीछे पल्ले में टक्स के लिए लेंगे यहाँ पर एक इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अब इन सारे निशानों को हम यहाँ पर इस तरह से मिला देंगे। अब इसके बाद देखिए ये पूरा यहाँ पे ड्राफ्टिंग जो है कंप्लीट है, इसको अब हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए cutting करते समय हम बैक आर्मोल से cutting करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऊपर से भी कट कर लेते हैं और यहाँ पर जो फिटिंग के निशान है वहाँ पर भी एक एक कट लगा देंगे। अब इस दोनों पार्ट्स को अलग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए पीछे का पल्ला लेंगे हम यहाँ पर, और देखिए ये पीछे का पल्ला है और ये जो है ये आगे का पल्ला है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पीछे का पल्ला लेंगे। अब ये जो मार्जिन वाला लाइन है इसको भी यहाँ पर खींच देते हैं और यहाँ ऊपर से मैंने गले की लंबाई ही ली है दस इंच और नीचे से देखिए यहाँ पर चौड़ाई लेंगे ढाई इंच। अब यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे इस तरह से। अब यहाँ से हम गले का गोल शेप दे देंगे। तो यहाँ पर मैंने गोलाई दे दी है गले की।
इस प्रकार से। अब यहाँ पर देखिए, इसके बाद हम टक्स की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सवा चार इंच पर हम इसकी मार्किंग करेंगे और ये देखिए उस तरफ भी हम निशान लगाएंगे और सीधा लाइन यहाँ पर खींच देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से लाइन खींचेंगे। अब यहाँ टक्स की लंबाई जो है वो साढ़े चार इंच लेंगे इस प्रकार से। अब हाफ हाफ इंच दोनों तरफ लेंगे, ये टक्स की चौड़ाई रहेगी। इस प्रकार से इसको इस तरह से मिला देंगे। अब यहाँ पर देखिए साइड में हमें पौन इंच इस तरह से ऊपर की तरफ मार्किंग करनी है और इसको इस तरह से टक्स के साथ मिला देना है। अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है इसको कट कर लेंगे। अब इतना मार्किंग होने के बाद देखिए इसको इस तरह से इस, ऐसे ही छोड़ देंगे। ये जो मैंने गले की ड्राफ्टिंग यहाँ पर की है इसको मैं अभी कट नहीं करूँगी, इसको मैं बाद में कट करूँगी। अब यहाँ पर देखिए फ्रंट आर्मल को यहाँ से कट करके अलग कर देंगे और ये सामने के जो तीनों पार्ट्स है इसको हम काट के अलग कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीनों पार्ट्स यहाँ पर काट के अलग कर दिए। अब ये जो छोटी katori निकली है इससे हम बड़ी katori बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से बड़ा सा पेपर लेंगे और katori को इस तरह से तिरछा रखेंगे, देखिए इस प्रकार से। अब यहाँ पर यहाँ पर हम इसको एज it is इस तरह से छाप देंगे। तो ये देखिए इस तरह से इसको बराबर से छाप देंगे katori को और इसका जो सेंटर वाला निशान है इसको भी यहाँ पर हम लगा देते हैं। तो ये जो देखिए ये मैंने इस तरह से यहाँ पे छाप दिया है katori. अब इसके बाद हम देखिए टेप को लेंगे और यहाँ पर इस तरह से देखिए ऊपर की तरफ एक इंच लेंगे, जो सेंटर वाला मार्किंग हमने किया है उस वहाँ से हम ऊपर की तरफ एक इंच लेंगे और नीचे की तरफ हम डेढ़ इंच लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए ये जो है ये katori का टक्स बन जाएगा। तो इसकी जो लंबाई है ये ढाई इंच है। अब यहाँ पर देखिए इसके बाद इस तरह से रख यहाँ पर दोनों तरफ एक एक लाइन खींच देंगे। इस प्रकार से katori के दोनों साइड मैंने एक एक लाइन खींच दी है सीधा। अब ये जो मैंने लाइन खींची है यहाँ पर हमें पौने पाँच इंच तक के इस प्रकार से ये पौने पाँच इंच पर यहाँ पर इस तरह से मार्किंग करनी है और यहाँ से एक सीधा यहाँ पे लाइन खींच देंगे, टक्स के साथ जोड़ देंगे। अब दूसरे तरफ भी हम सेम मार्किंग करेंगे पौने पाँच इंच पर और इस तरह से लाइन खींच देंगे। अब इसके बाद देखिए साइड में हम हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे हुकाई पट्टी के लिए यहाँ पर, और यहाँ से भी हम इस तरह से इसको जोड़ देंगे। अब इतना हो जाने के बाद दूसरी तरफ देखिए ऊपर की तरफ हम हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे और दूसरे साइड से हम katori की गोलाई देंगे। तो यहाँ पर हाफ हाफ इंच पर देखिए इस तरह से मार्किंग कर लेंगे और इन्हीं इन्हीं निशानों को मिलाते हुए katori का शेप देंगे। तो यहाँ पर देखिए katori का गोलाई मैंने यहाँ पे दे दिया है। तो इस तरह से फैलाते हुए लाएंगे नीचे की तरफ और गोलाई दे देंगे katori का। अब यहाँ पर ये जो katori है पूरी तरह से रेडी है और इसको मैंने कट भी कर लिया है।
अब इतना हो जाने के बाद देखिए यहाँ पर इस तरह से टेप रखेंगे नीचे की तरफ और यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच पर हम मार्किंग करेंगे तो ये टक्स की चौड़ाई रहेगी। अब इसको इस तरह से जोड़ देंगे तो ये टक्स बन जाएगा katori का। इस प्रकार से ये हमारी चौंतीस इंच size की katori रेडी है। अब ये देखिए katori यहाँ पे रेडी है। इसके बाद हम आस्तीन की cutting करेंगे। तो यहाँ पर हम लॉन्ग स्लीव की cutting करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डबल फोल्ड में पेपर लिया है। अब इस फोल्डेड साइड मेरी तरफ है और यहाँ पर देखिए बॉटम में एक लाइन खींच देंगे। अब blouse की आस्तीन की जो लंबाई है वो दस इंच है और उसमें हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। और यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से मार्किंग कर ली है। अब सीधा लाइन खींच देंगे यहाँ पर। अब इतना हो जाने के बाद देखिए टेप को इस तरह से रखेंगे और ऊपर से हम नीचे की तरफ सवा तीन इंच पर मार्किंग करेंगे इस प्रकार से। अब यहाँ पर इस तरह से सीधा लाइन खींच देंगे। अब मोरी का निशान लगाएंगे यहाँ पर नीचे की तरफ बॉटम में, तो पाँच इंच मोरी है तो पाँच इंच पर मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अब यहाँ ऊपर से देखिए जहाँ हमने लंबाई का निशान लगाया आस्तीन के, वहाँ से हम नीचे की तरफ हम पौने आठ इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे। ये हमारे blouse के जो आर्महोल है उसका मेजरमेंट है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से ये तिरछा लाइन खींच देंगे। अब आर्महोल की गोलाई का जो हमने मार्किंग की है उसके आगे में डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। अब इन निशानों को इस तरह से मिला देंगे। अब इसके बाद हम आस्तीन की गोलाई देंगे। तो यहाँ देखिए हमने तिरछी लाइन जो खींची खींची है उसके ऊपर हम हाफ इंच इस तरह से मार्किंग करेंगे हाफ इंच पर और इसे यही से हम आस्तीन की गोलाई देंगे। अब यहाँ पर देखिए इस तरफ हम दो पॉइंट नीचे लेंगे, मार्किंग करेंगे दो पॉइंट नीचे और इसी निशान को मिलाते हुए आस्तीन की गोलाई देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने गोलाई दे दी है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड बहुत ज़्यादा गोलाई नहीं देंगे, जो हमने हाफ इंच का मार्किंग किया था वहीं पर से गोलाई दे देंगे। अगर ज़्यादा गोलाई देंगे तो आस्तीन में फुलाना सकता है। यहाँ पर देखिए अब एक एक कट लगा देंगे और देखिए यहाँ पर फ्रंट आर्महोल की भी मैं मार्किंग कर लेती हूँ, लेकिन ये जो फ्रंट आर्महोल है ये मैं blouse की stitching करते समय ही इसको कट करती हूँ। अभी मैं इसकी cutting नहीं करूँगी, तो ये हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। अब इसके बाद अब अस्तर लेंगे और अस्तर का कपड़ा मैंने इस तरह से बिछा दिया है, देखिए इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो हमने पेपर cutting की थी उसको हम यहाँ पर देखिए इस तरह से अच्छे से बिछाएंगे। katori को बराबर उरेब में बिछाएंगे क्योंकि katori को हम हमेशा उरेब में ही cutting करती हैं। ये मैं ये चीज़ मैं आपको हर एक वीडियो में बताती हूँ कि katori को हमेशा हमें उरेब में ही काटना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए इसको एज इट इज़ इस तरह से छाप देंगे। तो फ्रेंड्स ये जो हम पेपर cutting करते हैं और blouse के या अस्तर के ऊपर इस तरह से बिछाते हैं, तो बिछाते समय इस बात का ध्यान रखना है कि किसी भी पार्ट्स में आपका जो कपड़ा है कम पड़ना नहीं चाहिए, तो आपको इसको बराबर एडजस्ट करके ही बिछाना है। तो यहाँ पर देखिए एज इट इज़ मैं इसको अभी सभी पार्ट्स को यहाँ पर छाप देती हूँ।
तो देखिए अब इसके बाद हम देखिए बेल्ट लेंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, किसी भी पार्ट्स में हमें कोई मार्जिन ऐड नहीं करना है, लेकिन ये जो बेल्ट है यहाँ पर हमें हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है। तो इस प्रकार से देखिए नीचे की तरफ मैंने हाफ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है। अब आस्तीन को देखिए इस तरह से बिछाएंगे और एज इट इज़ हम इसको इस तरह से छाप देंगे और जो कट्स हमने लगाए थे वहाँ पर एक एक यहाँ पर निशान लगा लेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने ये पूरे पार्ट्स जो है बिछा कर यहाँ पर इन्हें छाप दिया है। अब इसके बाद हम इसकी cutting करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा कि मेरे आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और आप मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो देख सकेंगे। और फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने सिर्फ अस्तर की cutting यहाँ पे करके दिखाई है चौंतीस इंच size के katori blouse की। तो फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता कि अस्तर वाले blouse की cutting कैसे करते हैं तो उसका वीडियो भी मैंने पहले ही शेयर किए हुए हैं, तो वो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे, आप मेरे चैनल में देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.